मैं वीरेंद्र कश्यप आप सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूँ Kashyap AgrichemixX यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे फार्मिंग में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एक कॉमन प्रोडक्ट Bavistin. इस पर आपको क्रिस्टल की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। सबसे पहले हम टेक्निकल कंटेंट के बारे में बात करेंगे। इसमें हमें carbendazim 50 प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में देखने को मिलता है, यानी कि वेटेबल पाउडर। carbendazim जो कि बेंजीमिडाजोल ग्रुप का एक फफूंदनाशक है और ये एक तरह का ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक फंगिसाइड है, यानी कि विभिन्न बीमारियों की रोकथाम करने में सक्षम है। रोगों की बात की जाए तो मैं आपको बता दूं, blast, stem rot, sheath blight, brown spot, anthracnose, powdery mildew, downy mildew, damping off और एप्पल स्कैब जैसी बीमारियों को रोकने में सहायता करता है। अगर बात करें समय अंतराल की तो 10 से 12 दिनों तक हमें इसका अपनी फसल पर असर दिखता है। Bavistin कॉन्टैक्ट सिस्टमिक फंगिसाइड है, यानी कि ये प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों तरह से अच्छा काम करता है। और अगर स्प्रे करने के दो ढाई घंटे बाद बारिश भी हो जाती है तो भी किसान साथियों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये दो ढाई घंटे में पूरी तरह से वर्क कर लेगा, यानी कि 80 से 90 परसेंट आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। चलिए अब बात करते हैं हम दूसरी कौन सी दवाइयों के साथ इसे मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। कॉन्फिडोज जिसमें इमिडाक्लोप्रिड कंटेंट हमें देखने को मिलता है, इसके साथ भी हम इसे मिला सकते हैं। थायोमेथॉक्सम के साथ भी आप इसे मिला सकते हैं। Bavistin को हम इंडोफिल एम पैंतालीस के साथ भी मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे कॉन्टैक्ट फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड्स है जिसके साथ आप Bavistin को मिला सकते हैं। Bavistin से आप ड्रिंचिंग भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम सभी वेजिटेबल्स पर भी इसका छिड़काव कर सकते हैं और सभी प्रकार के फ्रूट्स प्लांट पर भी। बात डोज की की जाए तो सभी की अलग अलग डोजेज रहेगी। मैं सेब की खेती करता हूँ। सेब में एप्पल स्कैब को रोकने के लिए Bavistin काफ़ी बेहतरीन फंगिसाइड है और आप इसे 200 लीटर पानी में 100 से 120 ग्राम डालकर छिड़काव कर सकते हैं। सब्जियों में भी आप इसे 100 से 300 ग्राम 200 लीटर पानी में डाल सकते हैं। इसके साथ धान, गेहूं और जो दालें हैं, दालों में भी आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। आप अपनी फसल का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको रिकमेंडेड डोज बता दूंगा। अगर आप ड्रिंचिंग कर रहे हैं तो 250 से 300 ग्राम आप 200 लीटर पानी में ले सकते हैं और ड्रिंचिंग कर सकते हैं।
इसे आप बुआई के समय बीज के साथ भी डाल सकते हैं, आपको किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। जानते हैं इसके प्राइस के बारे में, ये 120 से 150 रुपये का आपको 100 ग्राम आसानी से मिल जाएगा। अगर आप इसे ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप वहां से इसे ख़रीद सकते हैं। छिड़काव करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पानी है साफ़ हो और उसका पीएच लेवल सामान्य हो। सभी फसलों पर इसकी अलग-अलग डोज हमें डालनी पड़ती है, इसलिए मैं सभी फसलों को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ। तो आप जो भी फसल पर इसकी स्प्रे करना चाहते हैं आप कमेंट करें, मैं आपको रिकमेंडेड डोज बता दूंगा। अगर आपका कोई सवाल रहता है, सुझाव रहता है तो आप कमेंट करें, मैं सभी के कमेंट पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी मिलती रहे।